Hello friends, welcome to Studybuzz. जब भी हम एक अच्छे फ्यूचर करियर का एस्पिरेशन देखते हैं तो हमारी जो डिपेंडेंसी है वो या तो entrance exams के ऊपर होती है या फिर टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन के एकेडमिक स्कोर्स के ऊपर होती है। बहुत बार माइंड में ये थॉट आता होगा, क्या कोई ऐसा कॉलेज नहीं है जो आपको अपने मार्क्स के ऊपर जज ना करे बट आपकी पर्सनैलिटी, आपकी प्रोफाइल, आपके थॉट प्रोसेस के ऊपर आपको एडमिशन दे। तो आपको मैं इस वीडियो में एक बहुत ही अमेजिंग कॉलेज के बारे में बताने वाला हूं जिसका यही मानना है कि अगर किसी भी रीजन की वजह से आप entrance exam या फिर टेंथ ट्वेल्थ में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए तो इसका बिल्कुल भी ये मीनिंग नहीं है कि आप एक फ्यूचर लीडर नहीं बन सकते, आपके अंदर भी वही पोटेंशियल हो सकता है। तो अगर आप एक फीमेल एस्पिरेंट हो तो ये प्रोग्राम, ये कॉलेज आपके लिए बहुत ज्यादा ट्रांसफॉर्मेशनल हो सकता है, बहुत ज्यादा यूनिक हो सकता है, क्योंकि यहां का जो लर्निंग एक्सपीरियंस है बिल्कुल डिफरेंट है। And another good part about this college is कि इस कॉलेज में अप्लाई करने के लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं देनी है, मतलब आप फ्री में इनका फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद जब आपका पूरा इंटरव्यू प्रोसेस हो जाएगा, जब आपको समझ में आएगा ये कॉलेज मेरे लिए बना है, जब कॉलेज को लगेगा आप इसके लिए फिट होते हो, तो आप भाई यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देख लेना ताकि आपको एक कंप्लीट क्लैरिटी इस प्रोग्राम की मिल जाए। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि ऐसे जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो जिस कॉलेज की मैं आपसे बात कर रहा हूं वो कॉलेज है Vedica scholars programme for women. भाई ये एक बहुत ही डिफरेंशिएटेड काइंड ऑफ प्रोग्राम आपको कराता है। अगर आप अपना करियर बनाना चाहते हो, ग्रेजुएशन के बाद फर्दर अपने एजुकेशन में जाना चाहते हो, तो इस प्रोग्राम के थ्रू भाई आप अपने एक बहुत ही प्रोफेशनल करियर स्टार्ट कर सकते हो, आप एक प्रोफेशनल जर्नी को बहुत अच्छे लेवल से स्टार्ट कर सकते हो एंड आपकी जो लर्निंग है वो बहुत ही अलग है। इस प्रोग्राम की क्या डिटेल्स है एक एक करके सारी चीजें समझते हैं। सबसे पहले ये एक 18 मंथ्स का प्रोग्राम है। आपने देखा होगा जो कोर MBA होता है वो 2 ईयर का होता है, जो एग्जीक्यूटिव MBA होता है जो 1 ईयर का होता है, लेकिन ये जो कोर्स है ये 18 मंथ्स का फुल टाइम रेजिडेंशियल प्रोग्राम है। मतलब आप कैंपस में ही रहते हो, वहीं पे पढ़ाई करते हो एंड वहीं पे आपका हॉस्टल होता है। तो इनका जो कैंपस है वो कहां पे है, वो दिल्ली में इनका कैंपस है एंड यहाँ पे आपको पास में ही हॉस्टल मिल जाता है जहां पे रह के आप भाई पूरा का पूरा रेजिडेंशियल प्रोग्राम अटेंड करते हो। पूरे 18 मंथ तक आपका पूरा का पूरा करिकुलम चलता है, आपका पूरा एक कोर्स कंप्लीट होता है। एंड यहाँ पे इस कोर्स में कौन अप्लाई कर सकता है, सबसे पहला जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो ये है कि आपको एक फीमेल कैंडिडेट होना है। सेकंड जो क्राइटेरिया वो ये है कि आपके पास एक ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए या फिर आप भाई अपने फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन में होने चाहिए, सो दैट आप यहाँ पे अप्लाई कर सको। अगर आप फ्रेशर हो या फिर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है, दोनों के दोनों कैंडिडेट्स इस कोर्स में अप्लाई कर सकते हैं। इस कोर्स में अप्लाई करने के लिए आपको कोई भी entrance exam नहीं देना है। इस कोर्स में अप्लाई करने के लिए कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं है, आपको सिर्फ फॉर्म फिल करना है एंड then आपकी प्रोफाइल अगर शॉर्टलिस्ट होती है तो आपका पूरा का पूरा इंटरव्यू प्रोसेस करवाया जाएगा। आगे आपको बताऊंगा फॉर्म आपको किस तरह से भरना है, क्या-क्या डिटेल्स है, ताकि आपको बेटर क्लैरिटी यहां पे पूरी की पूरी मिल पाए। तो एडमिशन प्रोसेस क्या है, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म होगा उसमें आप अपनी सारी डिटेल्स मेंशन करोगे, आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे उसके आंसर्स करोगे, देन आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होगी। जो भी आपकी प्रोफाइल है भाई, जो आपने लिखा है, आपके एनालिटिकल स्किल्स, आपके रिटन स्किल्स, आपका जो एटीट्यूड आंसर करते हुए, वो सारी चीजों को कंसिडर करते हुए आपको इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। फिर आपका इंटरव्यू कंडक्ट होगा जहां पे ये चेक किया जाएगा कि आपका क्या एप्टीट्यूड है, किस तरह से आप कम्युनिकेशन कर रहे हो, क्या आप उस कॉलेज की वैल्यूज में फिट होते हो या नहीं होते हो। एंड अगर आपकी सारी चीजें कन्वर्ट हो जाती हैं फिर आपको फाइनल सिलेक्शन ऑफर मिल जाएगा। तो बेसिकली आपके पूरे एडमिशन प्रोसेस में दो पार्ट है। पहला, आप फॉर्म फिलिंग करोगे, प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट होगी। सेकंड, आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा एंड उसके बाद फाइनल सिलेक्शन की मेरिट लिस्ट बनेगी। ठीक है, अब अगर हम बात करें कि इस कोर्स में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज है, तो सबसे पहला, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोई भी वुमेन अप्लाई कर सकती है जो भी अपने फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन या फिर जिसने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है। सेकंड चीज है कितने राउंड ऑफ इंटरव्यूज होंगे, तो आप जितना जल्दी अप्लाई करोगे, क्योंकि इस कॉलेज में मल्टीपल राउंड्स होते हैं, तो आप जितने जल्दी अप्लाई करोगे उतना बेटर आपका यहाँ पे चांसेस है जल्दी सीट मिलने का, क्योंकि फिर सीट ऑक्यूपाई हो जाती है तो बाद में आपका लेट हो जाएगा। देन थर्ड है कि आपकी स्पेशलाइजेशन क्या होगी, तो ये जो प्रोग्राम है इसमें कोई कोर स्पेशलाइजेशन नहीं है। यहाँ पे आपको जनरल मैनेजमेंट की सारी चीजें पढ़ाई जाएंगी जो भी आपके फ्यूचर कॉम्पिटेंसी के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे communication, critical thinking, leadership. And ये जो प्रोग्राम है ये 18 मंथ्स का प्रोग्राम है, जिसके बाद आपकी प्लेसमेंट हो जाती है एंड देन आप अपना करियर स्टार्ट कर देते हो। एक क्वेश्चन जो यहाँ पे निकल के आता है कि ये जो प्रोग्राम है ये एआईसीटी अप्रूव नहीं है, तो बेसिकली आपकी ये MBA की डिग्री नहीं होती, ये पीजीडीएम की डिग्री नहीं होती, ये एक सर्टिफिकेट कोर्स है। और ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि ये कोर्स यूनिक है। जो एआईसीटी के कॉलेजेस होते हैं उनका एक सेट टेम्पलेट होता है जिसके अकॉर्डिंग चलना होता है, लेकिन यहाँ पे ये डिस्टिंक्ट ऑफरिंग है, यहाँ पे इनके मल्टीपल चीजें जो आपको बताऊंगा जो आपको सिखाते हैं। तो इसीलिए भाई इनका जो कोर्स है ये कन्वेंशनल MBA नहीं है, ये एक डिफरेंशिएटेड प्रोग्राम है, एक रीइमेजिन्ड प्रोग्राम है जहां पे आप पूरी की पूरी लर्निंग करते हो। तो अगर हम प्रोग्राम की फिलोसफी देखें तो भाई मेजरली चार चीजें आप यहां पे सीखते हो। सबसे पहला mastering management practice, then second आपका आता है thinking and communicating for impact, third आपका आता है learning from the liberal arts, and fourth आपका जो एलिमेंट है वो है taking charge of personal growth. तो अगर आप यहाँ पे पूरे के पूरे कोर्स के बारे में सीखोगे, जो सबसे यूनिक फीचर इस कोर्स का है वो है शैडो अ वुमेन लीडर। यहाँ पे क्या होता है, जब आप इस कोर्स में अपनी पढ़ाई कर रहे हो तो आप किसी वुमेन लीडर के अंदर शैडो करते हो। कोई सीईओ होता है, कोई बहुत ही सीनियर लेवल का वुमेन एंटरप्रेन्योर है या फिर कोई वुमेन लीडर है, उसके अंडर में आप काम करते हो। तो जब आप उसके अंडर में काम करते हो तो आपको एक कंप्लीट फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस मिलता है। आप भाई जितने चैलेंजेस है, किस तरह से एक लीडरशिप रोल को हैंडल किया जाता है वो आप सीखते हो। जो कॉन्सेप्ट आपने क्लासरूम में देखे वो अप्लाई करना सीखते हो एंड फिर अपनी प्रोफेशनल जर्नी को एक बहुत ही अच्छे लेवल से स्टार्ट करते हो। ठीक है, तो अगर आप इस पूरे कोर्स की बात देखोगे तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाते हैं वो MBA वाले सब्जेक्ट्स तो होते ही हैं, जैसे आपका लॉजिकल एंड मैथमेटिकल थिंकिंग हो गया, मार्केटिंग मैनेजमेंट हो गया, क्वांटिटिव मेथड्स हो गया, क्रिटिकल रीजनिंग हो गया, corporate finance, digital marketing, Excel, strategy, organisation behaviour. इसके अलावा जो आपके पर्सनल ग्रोथ के लिए सब्जेक्ट्स चाहिए होते हैं, जो आपके लॉन्ग रन में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि आपके पर्सनल डिजाइन थिंकिंग क्या है, आपका कम्युनिकेटिंग विद द ऑडियंस क्या है, आप किस तरह से सिचुएशंस को हैंडल कर रहे हो, फैमिली मैनेज बिजनेस को आप कैसे देख सकते हो। तो जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स है जो आज के डेट में अपकमिंग है, जो फ्यूचर में रिक्वायर्ड है, वो सब सब्जेक्ट भी आपको यहाँ पे सिखाए जाते हैं। टोटल जो इस कोर्स का फीस है दैट इज 15.2 लाख रुपीस जो आपको यहाँ पे देने होते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप भी मिल जाती है। तो अगर आपने इंटरव्यू बहुत अच्छा किया है, लगता है कि नहीं भाई आपके अंदर बहुत पोटेंशियल है, या फिर आपको नीड है, आपकी भाई फाइनेंशियल कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है, तो यहाँ पे वेदिका की स्कॉलरशिप भी आपकी चलती है। और वेदिका की स्कॉलरशिप आपको मिलती है जब आपका पूरा सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, based on your profile, based on your interview, आपको स्कॉलरशिप भी यहाँ पे ऑफर हो जाएगी। अगर हम बात करें प्लेसमेंट की, जो एक सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट यहाँ पे बच्चों का रहता है, सर हमारी जॉब किस तरह की लगेगी, तो आपको मैं लेटेस्ट प्लेसमेंट डेटा शेयर कर रहा हूं। 2022 की अगर हम लोग बात करें तो भाई जो एवरेज पैकेज अभी तक है वो है 11.3 लाख रुपीस। जो फ्रेशर्स की एवरेज सैलरी रही है वो रही है 10.6 लाख, और जो एवरेज सैलरी वर्क एक्सपीरियंस वाले फीमेल कैंडिडेट्स की रही है वो रही है 12.2। अगर हम मीडियन सैलरी की बात करें तो 10 lakh is the median salary और हाईएस्ट सैलरी आपकी रही है 18 लाख। ऑलरेडी 80% जो बैच है वो प्लेस हो चुका है, कोर्स अभी भी चल रहा है, तो भाई काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी आप यहाँ पे गैदर कर सकते हो। अगर मैं बात करूं टॉप कंपनी जो यहां से हायर कर रही हैं वो है EY, KPMG, Aditya Birla, Decathlon, PayU, Adani group, Gartner, Airtel. तो बड़ी बड़ी कंपनीज है जो यहाँ पे आ रही हैं। कौन कौन से रोल्स के लिए आ रही हैं? रिसर्च रोल्स के लिए, जनरल मैनेजमेंट के लिए, एचआर रोल्स के लिए, customer management, business development, HR consulting, product marketing, finance, strategy, तो हर एक टाइप के रोल्स यहाँ पे इस समय आ रहे हैं। अगर हम बात करें लास्ट ईयर के प्लेसमेंट की, ताकि हम एक कंपैरेटिव एनालिसिस कर पाए, तो 2021 की जो प्लेसमेंट थी वहां पे 100% बैच प्लेस हुआ था और जो एवरेज पैकेज रहा था वो रहा था 9.07 लाख और जो इनका हाईएस्ट पैकेज रहा था वो रहा था 16.5 लाख रुपीस। तो आप ये देख सकते हो कि 2021 से 2022 इस साल इन्होंने काफी ज्यादा ग्रो किया है। मतलब अगर आप एवरेज सैलरी देखोगे 25% के आसपास इंक्रीज हुई है, हाईएस्ट सैलरी अराउंड 10% के आसपास इंक्रीज हो गई है एंड मीडियम सैलरी अराउंड आपकी 18% के आसपास इंक्रीज हो गई है। मतलब कॉलेज ग्रो कर रहा है, जो बच्चे हैं वो यहाँ पे अच्छे जॉब ले पा रहे हैं, जो यहाँ पे लर्निंग है वो बहुत बेटर हो रही है, जिसकी वजह से अच्छी कंपनीज पे कैंपस पे आके हायरिंग कर रही है। अगर आप बैच प्रोफाइल देखना चाहते हो, सर यहाँ पे कितने बच्चे फ्रेशर्स आते हैं, कितने बच्चे एक्सपीरियंस आते हैं, तो अराउंड 60% के आसपास जो बैच साइज है और जो 40% बच्चा वो फ्रेशर्स और वर्क एक्सपीरियंस का मिक्स रहता है। तो कहने का मतलब आप मोर और लेस समझ सकते हो हर बच्चे के लिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है। एंड अगर हम बात करें कौन से स्ट्रीम के लोग हैं, तो आर्ट्स के 48% के आसपास, इंजीनियरिंग के 25% कैंडिडेट, कॉमर्स के 24% एंड साइंस के 4%। तो अगर हमने यहाँ पे पूरा पूरा डिटेल जो डिस्कशन किया है एंड यहाँ पे जो हम लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पे समझ में क्या आ रहा है कि भाई ये जो एक प्रोग्राम है ये उन लोगों के लिए काफी ज्यादा सूटेबल है, उन लोगों के लिए काफी ज्यादा अप्रोप्रिएट है जो एक डिफरेंट टाइप ऑफ लर्निंग अपना करना चाहते हैं। भाई देखो, आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने कोई entrance exam नहीं दिया है एंड आप चाहते हो कि यार आपका जो करियर स्टार्ट हो वो एक टॉप कंपनी के साथ स्टार्ट हो। आप अर्न्स्ट एंड यंग, एयरटेल, अडानी ऐसी कंपनी के साथ करियर स्टार्ट करना चाहते हो। एट द सेम टाइम आप चाहते हो आपकी लर्निंग बहुत अलग हो, जो फ्यूचर में स्किल्स रिक्वायर्ड है वहां पे आपकी लर्निंग हो, तो वो सारी चीजें अगर आप सीखना चाहते हो तो इस कोर्स के लिए आप सोच सकते हो। एक डिसेंट कोर्स है। तो अगर आपको फॉर्म फिल करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको कॉलेज का फॉर्म दे दिया है। यहाँ पे आप जैसे ही फॉर्म पे क्लिक करोगे आपके सामने वही एक नॉर्मल प्रोसेस है।
आपको लॉगिन करना है, रजिस्टर करना है एंड then आपके सामने फॉर्म आ जाएगा। बेस्ट पार्ट क्या है? बेस्ट पार्ट यही है कि आपको बिल्कुल भी यहाँ पे कोई फीस पे नहीं करनी। तो अगर आप थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो कि मुझे अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, भाई कोई फीस नहीं है, अप्लाई कर दो। इंटरव्यू प्रोसेस पूरा पूरा देखो किस तरह से होता है, चीजों को सीखो, अंडरस्टैंड करो एंड उसके बाद अगर आपको लगता है कि यार ये एक्सपीरियंस मेरा अच्छा है, हमारे खुद के बहुत सारे स्टूडेंट्स लास्ट ईयर में भाई यहाँ पे गए हैं, उससे पहले हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पे गए हैं, उन लोगों ने मुझे यही फीडबैक दिया, सर लर्निंग यहाँ पे बहुत ही अलग है, बहुत ही एक्सपोनेंशियल है, बहुत ही एक्सपीरियंशियल लर्निंग है, जिसकी वजह से आज वो अपने प्रोफेशनल करियर में काफी ज्यादा सेटिस्फाइड है। तो आप भी भाई जब अपने सीनियर से कॉन्टैक्ट करोगे, उनसे लिंक्डइन पे बात करना, जिन लोगों का यहाँ पे सिलेक्शन हो चुका है उनसे डिस्कशन करना, और बेटर क्लैरिटी मिलेगी कि इस कोर्स का फ्यूचर क्या है और यहाँ पे किस टाइप की कंपनीज आ रही हैं। तो भाई आप अभी के लिए अप्लाई कर दो। अप्लाई करने से बेनिफिट ये कि आपको अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी एंड आपको टाइम मिल जाएगा और कोई application fee नहीं देनी, तो आपका कुछ अलग से मॉनिटरी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं है। हाँ, इंटरव्यू प्रोसेस जब दोगे तो ऑटोमेटिकली और प्रिपरेशन भी हो जाएगी, ये भी पता चल जाएगा आप कहाँ पे स्टैंड करते हो। तो फॉर्म आपके सामने आएगा, उस फॉर्म में अपनी personal details, address details, academic details, work experience, ये सारी की सारी चीजें फिल करोगे। कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगे होंगे वो आप अपलोड करोगे एंड then आपके सामने थोड़ा बहुत क्विज आएगा, कुछ क्वेश्चंस होंगे, कुछ आपके सामने ऐसी चीजें होंगे कि आप अपने बारे में क्या बताना चाहते हो, तो वो सारी चीजें आप यहाँ पे डिस्क्राइब कर दोगे एंड उसके बाद आपका प्रोफाइल यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपका प्रोफाइल इवैल्यूएट होगा। अगर कॉलेज को लगेगा ये प्रोफाइल ठीक है तो आपको शॉर्टलिस्ट आ जाएगी इंटरव्यू के लिए, आप इंटरव्यू की तैयारी करके इंटरव्यू के लिए अपीयर करना, अदरवाइज आप बाकी ऑप्शन को एक्सप्लोर कर ही रहे हो। तो I hope आपको एक कंप्लीट क्लैरिटी यहाँ पे मिल गई है एंड कोई और क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट कर देना, कोशिश करेंगे उसका रिप्लाई हम आपके लिए कर दें। So all the very best. नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉर्म है, वहां पे आप अप्लाई कर सकते हो एंड कोई और चैलेंज या क्वेश्चन है तो इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हो या फिर हमारी वेबसाइट पे जाके हमारे प्रोग्राम्स के बारे में देख सकते हो। Take care, good luck.